दोसों आपने 2006 में आई फिल्म विवातु देखी है जिसमें अमरिता राव और शायद कपूर मुख्य भूमिका में दिखे थे जिनकी जबरदस कैमेस्ट्री दर्शकों बड़ा पसंद आई थी फिल्म में चुटकी का किरदार काफी चिलबुला था जो अपनी बहन को बात बात पर पर परेशान करती है साथ ही उनसे बहुत प्यार भी करती है इसे निभाने वाली अबनेतरी ने इसे काफी अच्छे से परदे पर उतारा दर्शकों से खूब सा राना भी मिली लेकिन इस चुटकी का किरदार ने भाने वाले ये बनेतरी आज कहां है क्या करती कैसी दिखती है अगर आप भी ये बात जो हनना चाहते तो वीडियो के अंट तक बने रहना और साथ ही हमारी इस वीडियो को विवा फिल्म के लिए ही लाइक कर दो विवा फिल्म में चुटकी का करद इन्ही ब्रेंड की एड़िवटाइजमेंट में काम किया। निभा के रिए काफी प्रसिद्ध हो गई इस फिल्म के बाद इन्हें टीवी सीरिल के ओफर आने लगे जिसे इन्होंने सुईकार कर लिया उनमें काफी अच्छे से अपने अभिने को निभाया जिसमें क्या हादसा क्या हाकिकत तुम में जाओं कहां यह मेरी लाइफ एक रिश्टा ऐसा भी जैसे टीवी सीरिल शामिल है इन सभी सीरिल में इन्होंने साइड रोल निभाया पर इन्हें सभी साइड रोल को निभा कर इन्होंने काफी परसद्धी असल कर ली पर आज भी लोग इने विवा फिल्म की छुटकी के लिए ही याद करते हैं लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि विवा फिल्म की छुटकी आज काफी बदल गई है आज इनकी उमर 32 साल हो गई है आज ये पहले से ज़्यादा सुंदर दिखती है जहां इस फिल्म में काफी सिंपल नजर आई थी ये काफी स्टाइलिश और ग्लेमर दिखती हैं आज जैसा कि इनकी तस्वीरों में आप देख सकते हैं आपकी जानकरी लिए बता दे इन्होंने आज भी अपने अभिने करियर को जारी रखा है वर्तमान में सोनी के शो पट्याला बेवस में इशा और ब्रोय का करदार निभाते हुँ दिख रही है वहीं अगर बात करें निजी जीवन की तो आपको बता दे इन्होंने शादी नहीं किये ना ही किसी के साथ रिलेशन्शिप में है पर एक समय इनका नाम अभिनेता वीविन डिसेना के साथ जोड़ा जा रहा था जिनके साथ इन्होंने शक्ति अस्तित्यों के एहसास की शो में काम किया वहीं से इन दोनों की रिष्टे की खबर सामने आई जब इन से पूछा गया तो इननों गुस्वे में का ऐसा कुछ नहीं है बलकि वो तो मेरे एक भाई की तरह वेवार करते हैं हम दोनों कैसे रिलेशन में हो सकते हैं तब जाकर मामला ठंडा हुआ तो दोस्तों आपको इनका बदला और रूप कैसे लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिए और बॉल विट से जोड़े और वी बाते जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी गर दीजिए